हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे वर्सेटाइल एक्टर की जिसकी अदाकारी हर फिल्म में एक छाप छोड़ जाती है और लोगों के दिलों में घर कर जाती है, जिनकी गिनती बॉलीवुड के बेहतरीन कॉमेडियंस में होती है और जो अपने कैरेक्टर को पूरी संजीदगी के साथ निभाते हैं।
माने में लाइन लाइन।
ये तमंचा कच्छा में रख लो बिटुआ, बिहारी हैं हम, थूक के माथा में छेद कर देंगे।
जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड के बेहतरीन एक्टर्स में से एक मिस्टर Vijay Raaz के बारे में, जो एक उम्दा कॉमेडियन होने के साथ ही एक बेहतरीन डायरेक्टर और एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट भी हैं। ये अपने कैरेक्टर को इतने उम्दा तरीके से निभाते हैं कि लोग उनसे जुड़ जाते हैं, चाहे वो कॉमेडी रोल हो या कोई सीरियस रोल। ये फिल्मों में अपनी एक अलग ही छाप छोड़ जाते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम जानेंगे मिस्टर Vijay Raaz जी से जुड़े कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट हरेंद्र सिंह और Mystery ki duniya में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Vijay Raaz का जन्म 5 जून 1963 को उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में हुआ था। Vijay Raaz ने अपने बीकॉम की पढ़ाई दिल्ली यूनिवर्सिटी के करोड़ीमल कॉलेज से की और वे कॉलेज के दिनों से ही थिएटर से जुड़े रहे। बाद में वो मंडी हाउस के साक्षी कला मंच के साथ जुड़ गए और कॉलेज के बाद सन 1988 में नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में दाखिला ले लिया, जहां उनको महीने के 12,000 रुपए मिलते थे। यहां उनका पहला प्ले पागल घर था, जिसमें उन्होंने एक इंस्पेक्टर का रोल निभाया था। Vijay Raaz जी नसीरुद्दीन शाह जी के बहुत बड़े फैन हैं, साथ ही नसीरुद्दीन शाह उनके गॉडफादर भी हैं, क्योंकि जब नसीरुद्दीन शाह ने Vijay Raaz को गिरीश कर्नाड के एक प्ले अग्नि और बरखा में एक 90 साल के बूढ़े का रोल करते हुए देखा तो वे बहुत प्रभावित हुए और उन्हें मुंबई आने का न्योता दिया, जहां उन्होंने Vijay Raaz जी को महेश मथाई की सन 1999 में आई फिल्म भोपाल एक्सप्रेस के लिए रिकमेंड किया। साथ ही मीरा नायर की सन 2001 में आई फिल्म मानसून वेडिंग के लिए भी। लेकिन हम बता दें कि 10 साल की एक्टिंग एक्सपीरियंस लेकर के उन्हें फिल्मी जगत में कदम रखने का मौका सबसे पहले सन 1998 में राम गोपाल वर्मा की फिल्म जंगल से मिला। Vijay Raaz जी को सन 2004 में आई फिल्म रघु रोमियो में लीड रोल करने का मौका मिला। इस फिल्म को बेस्ट फीचर फिल्म के लिए नेशनल अवार्ड भी मिला था। लेकिन उनको असली पहचान मिली सन 2004 में आई अभिषेक बच्चन और भूमिका चावला स्टारर फिल्म रन से, जिसमें उनकी Kauwa biryani और छोटी गंगा वाली रोल को भला कौन भूल सकता है। जब भी हम उस सीन को देखते हैं तो अपने आप को हंसने से रोक नहीं पाते हैं।
अरे बड़ा कमजोर लेग पीस है, इस मुर्गी को पोलियो हो गया था क्या?
अरे 5 रुपये में क्या हाथी का लेग पीस मिलेगा? चुपचाप खा ले।
अच्छा ठीक है, ज्यादा ताव मत खाओ यार, पंखा चलाओ, बहुत गर्मी लगी है।
हाँ।
साला छोटी गंगा बोल के नाले में कुदा दे।
ये फिल्म उनकी कॉमेडी को एक अलग ही लेवल पर ले गई और ये फिल्म ना कि अभिषेक बच्चन के नाम से बल्कि Vijay Raaz जी के नाम से जाने जाने लगी। तो वहीं दिल्ली बेली में उनके विलन के रोल को भला कौन भूल सकता है। साथ ही वहीं Vijay Raaz जी के साथ कई विवाद भी जुड़े हुए हैं। फरवरी सन 2005 में उन्हें अबू धाबी एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लिया गया था क्योंकि उनके हैंडबैग में 25 ग्राम एरिजुआना ड्रग्स पाया गया था। वहीं नवंबर 2020 में विद्या बालन स्टारर फिल्म शेरनी के एक क्रू मेंबर के साथ छेड़छाड़ के आरोप में उन्हें गोंदिया पुलिस महाराष्ट्र ने अरेस्ट कर लिया था। बाद में उन्हें जमानत पर रिहा कर दिया गया। बात करें Vijay Raaz जी की फैमिली बैकग्राउंड की तो उनकी पत्नी का नाम कृष्णा राज है और उनकी एक बेटी है जिनका नाम तनिष्का राज है। अगर आपको इस वीडियो में Vijay Raaz जी से जुड़े फैक्ट्स अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और साथ ही डिस्क्रिप्शन में हमने आपके लिए कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ों के लिंक्स दिए हैं, वहां जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। वसुधैव कुटुंबकम।